वंदे मातरम कर्मचारी साथियों, ifms 3.0 से संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी साझा कर रहा हूँ। कई लोगों के SI के नंबर अपडेट नहीं है ifms 3.0 पे, या मान लो डाटा वेरीफाई के उस समय जो भी नंबर थे SI के, वो जैसे उसकी जगह जो नंबर थे उसकी जगह SI या जीपीएफ के नंबर उसकी जगह जैसे आरजे वाली आईडी या डिफ़ॉल्ट नंबर जीरो जैसे तीन दो हज़ार बाईस में कोई कार्मिक लगा था तो जीरो तीन बाईस ऐसे करके डिफ़ॉल्ट कुछ भी नंबर थे। अब वो नंबर सही कैसे करेंगे, तो इसके आ, मैं आपको दो तरीके बताता हूँ। कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपको ऑथेंटिक जानकारी दूँ, फिर भी अगर आपको कुछ भी संशय हो तो मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि आप जो भी अपने उच्च अधिकारी या विभागीय निर्देश है उसकी पालना करें। दोनों तरीके से आप देख सकते हैं अगर होता है तो, नहीं तो जो भी तरीका आपको ठीक लगे। मैं दोनों प्रोसेस बता रहा हूँ। पहला प्रोसेस तो ये है कि ifms 3.0 पे SI के नंबर है वो कैसे ऐड होंगे। तो एक तो आप सबसे पहले sipf पोर्टल में जाकर के अपने नंबर चेक कर लें कि वहाँ नंबर अपडेट हुए या नहीं हुए। <clears throat> जैसे वहाँ नंबर अपडेट हो जाए उसके बाद में उस नंबर को आपको नोट कर लेना है। उसके बाद आपको pay manager पर्सनल लॉगिन में आना है। पर्सनल लॉगिन में आने के बाद में SI number update की जो भी रिक्वेस्ट है वो आपको जनरेट करनी है। pay manager पे आपके ओटीपी से जो भी pay manager खुलेगा पर्सनल लॉगिन, वहाँ जाकर के employee नंबर डिटेल जो का रिक्वेस्ट है जिसमें से आप जीपीएफ के नंबर अपडेट कैसे करते हैं वो मैंने पूरा लाइव प्रोसेस करके बताया हुआ है। तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट है उसमें अपलोड मांगेगा और उसके बाद में उसको रिक्वेस्ट जनरेट करके ddo को भेज दें। ddo को सूचित करें ताकि ddo उस रिक्वेस्ट को एचओडी को भेज दें अप्रूव करके, और एचओडी से अप्रूव होने के बाद में ऐसे नंबर आपके pay manager पे जो ddo लॉगिन है वहाँ भी शो होने शुरू हो जाएंगे। अब उसके बाद क्या करेंगे, जैसे ddo जो लॉगिन है उसमें आप ifms 3.0 पे जाएंगे और वहाँ जाकर के डाटा फुल का जो ऑप्शन है मैं आपको बता दूँ, यहाँ से जैसे employee जो यहाँ से आप जो भी एम्प्लॉय मैनेजमेंट है उसमें जाने के बाद में यहाँ एक एम्प्लॉय पुल जो भी डाटा का जो ऑप्शन आ रहा था उसमें आपको जो भी है employee जैसे ही आ गया एम्प्लॉय पुल डिटेल्स, इस पर आपको क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके जो भी employee के नाम शो हो जाएंगे। उस नाम के आगे जिस भी कार्मिक का एम्प्लॉय डाटा पुल करना है उसको आप क्लिक कर लें और डाटा पुल करने के बाद में वो डाटा है लगभग 24 घंटे के अंदर अंदर pay manager से फैच होकर के ifms 3.0 पे शो हो जाएगा और वहाँ आप पॉलिसी नंबर है आप चेक कर लें। अभी तक तो एक तरीका तो ये है। इस तरीके से ifms 3.0 पे कोई अन्य संशोधन भी करना है जैसे जीपीएफ वगैरह भी करना है तो भी आप ये तरीका फॉलो कर सकते हैं। दूसरा अभी एक तरीका ये हो सकता है, हालांकि मैं आपको बता रहा हूँ आप काम करें या नहीं करें तो वो, क्योंकि अभी जो ऑप्शन है एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन का जो ऑप्शन है वो शुरू हो चुका है, तो मुझे लगता है ये भी काम करेगा। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से एम्प्लॉय मैनेजमेंट में जाना पड़ेगा। अब ये जैसे साइट है थोड़ी सी आ, कई बार डिस्टर्ब रहती है तो आपको थोड़ा सा वेट करना है या इसको यहाँ से रिफ्रेश करते रहना है। अब यहाँ से जैसे एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे आप जाएंगे तो मैनेजमेंट में जाने के बाद में यहाँ एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन इस पर आपको क्लिक करना है और पर्सनल डिटेल्स इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ जैसे क्लिक करेंगे तो आपके कोई भी employee है उसका नाम आ जाएगा और यहाँ से आपको मॉडिफाई पे क्लिक करना है। अब मॉडिफाई पे यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ से जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक तो ये पर्सनल डिटेल्स वगैरह आएगा। उसके बाद में आपको जो इसका सेकंड पेज है वो आपको करना है। तो यहाँ से मैं जैसे employee डिटेल्स थी इसमें पर्सनल की जगह आपको सर्विस डिटेल्स पे क्लिक करना है। तो सर्विस डिटेल पे जैसे भी आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वहाँ G P F S I के नंबर वगैरह अगर है तो शो हो जाएंगे, नहीं है तो ब्लैंक शो हो जाएंगे। वो आपको कैसे करना है, तो ये साइट थोड़ी सी बार बार मैं बता रहा हूँ कि ये थोड़ी सी डिस्टर्ब चल रही है। तो एक बार आप जैसे यहाँ से मैंने वापस मॉडिफाई employee पे क्लिक किया तो यहाँ से जैसे employee की service category, sub category, gazetted, non gazetted, appointment date, appointment order वगैरह ये सारे आ जाएंगे। उसके बाद में यहाँ से जैसे थोड़ा सा ये डाटा जब भी एक बार फैच हो जाए तो यहाँ आपके सामने जो state insurance के नंबर है, आरजीएचएस के नंबर है, जीपीएफ के नंबर, इस तरीके से जो आपके फीड किए हुए हैं वो शो हो जाएंगे। अगर ब्लैंक आ रहा है तो ब्लैंक शो हो सकते हैं। अब यहाँ आपको उसको एडिट करना है। एडिट करने के लिए यहाँ वैसे यहाँ से जैसे अपडेट सर्विस डिटेल्स का ऑप्शन है, ये अभी काम नहीं कर रहा है। ये काम कब करेगा कि जब आप यहाँ सारी कॉलम की पूर्ति करने के बाद यहाँ डॉक्यूमेंट अपलोड का भी ऑप्शन है। अब ये जैसे थोड़ा सा लोडिंग में समय ले रहा है तो आप यहाँ से ऊपर से इसको रिफ्रेश कर लें। तो अभी भी जैसे ये थोड़ा सा चल रहा है तो एक बार मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा इसको पॉज करके बता देता हूँ। तो जैसे कि मैं आपको यहाँ बता रहा था, यहाँ से जैसे जो भी डिपार्टमेंट है, टीचर, तृतीय श्रेणी अध्यापक वगैरह, ये सर्विस है, सुपरएनुएशन की सर्विस है, डेट ऑफ ज्वाइनिंग है, ये सारी आ गई। अब यहाँ आपके सामने यहाँ जीपीएफ नंबर है, यहाँ आपके सामने जीपीएफ नंबर शो हो रहे हैं। अगर नहीं शो हो रहे तो आप यहाँ से यहाँ जो भी मैनुअली नंबर है वो आप इंटर कर सकते हैं। state insurance के नंबर भी यहाँ आपको एंटर करने हैं, यहाँ से जो भी नंबर है। अब जैसे मैंने इसको गलत है तो यहाँ से इसको एडिट करके आप यहाँ से नंबर एंटर कर लें। उसके बाद में आरजीएचएस के नंबर, बेल्ट नंबर जो भी लागू होते हैं वो करें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ से आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, अपॉइंटमेंट लेटर, कंफर्मेशन ऑर्डर और ज्वाइनिंग एप्लीकेशन, ये तीनों आप अपलोड करके यहाँ से उसको जैसे अपॉइंटमेंट लेटर यहाँ से सेलेक्ट कर लें। डिस्क्रिप्शन में यहाँ आपको अपॉइंटमेंट लेटर लिखना है और इस तरीके से यहाँ जो भी इसकी फाइल है वो आपको ब्राउज करनी है, यानी अपलोड करनी है। इस तरीके से सारे जो भी इसके कॉलम है वो आप एक बार अच्छी तरह से भर लें। उसके बाद में यहाँ से अगर आपके अपडेट सर्विस डिटेल्स का ऑप्शन ये एक्टिवेट हो जाता है तो आपके जो भी डिटेल्स है वो अपडेट हो जाएगी। तो उस तरीके से आपको ये सारी डिटेल्स है वो सेव करनी है। तो ये तरीका बताया मैंने कि ifms 3.0 पे SI नंबर कैसे अपडेट करेंगे। एक तरीका तो ये है कि आप pay manager पे पर्सनल लॉगिन से अपडेट करके ddo को भेजें, ddo से एचओडी और एचओडी से अप्रूव होने के बाद में IFMS पे डाटा पुल करना है और डाटा पुल करने के बाद में कुछ समय में डाटा जब फैच हो जाएगा तब हो जाएगा। कई लोगों के तो तुरंत हो रहा है, कईयों की समस्या आ रही है। तो दूसरा तरीका है कि आप IFMS पे जा करके employee जो मॉडिफिकेशन का जो टैब था उसमें जाकर के आप ये काम कर सकते हैं। दोनों तरीके मैंने बता दिए, आपको जो भी तरीका ठीक लगे आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर इसमें कुछ भी आपके संशय है तो आप कृपया जो भी विभागीय अधिकारी या विभागीय जो निर्देश है उसकी पालना करें, क्योंकि IFMS 3.0 पे समय समय पे कई अपडेट्स हो रहे हैं, कई चेंज हो रहे हैं। तो आज जो मैं बता रहा हूँ हो सकता है कल वो ऑप्शन काम नहीं करे, तो ये आपको विशेष अपडेट रहना है। क्योंकि जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया था कि जो एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन था, अभी जैसे ddo लॉगिन में यहाँ से जैसे एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे क्लिक करें तो यहाँ एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन वगैरह सब आ रहा है, लेकिन एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन का कहीं भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। जबकि पहले है वो ddo लॉगिन में एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा था, अब कहाँ आ रहा है? मैंने कल ही एक वीडियो बना करके पूरा डिटेल में होता है, तो वो वीडियो आप जरूर देखें। तो इसी तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।